नमस्कार, मैं हूं नेहा बाथम। दस सवाल का दम, जी हां, जिससे देश की सबसे बड़ी जांच एजेंसी सीबीआई सवाल करने वाली है, उससे आज तक ने हर वो सवाल किया है, हर वो मुश्किल सवाल किया है जो सबसे बड़ी मिस्ट्री को लेकर सबके जहन में है। रिया चक्रवर्ती, जी हां, सुशांत सिंह राजपूत की गर्लफ्रेंड और सुशांत की मौत मिस्ट्री की आरोपी नंबर एक। आज तक ने रिया से एक्सक्लूसिव बातचीत की, सीधे रिया की जुबानी सुनिए हर सवाल का जवाब। शुरुआत रिया और सुशांत के रिश्तों के साथ।
आप अपने और सुशांत के रिश्ते के बारे में हमें बताइए, कब मिले, कैसे मिले, ये रिलेशनशिप शुरू कैसे हुई?
तो सुशांत और मैं आ, काफ़ी साल से दोस्त हैं। आ, हम लोग 2013 में यशराज स्टूडियोज में मिले थे। मेरी पहली फिल्म रिलीज हो चुकी थी और उनकी फिल्म काईपोचे रिलीज होने को थी या बस हुई थी और वो वाईआरएफ आ रहे थे, न्यू टैलेंट बने थे। We had the same manager उस वक्त भी, और uh, हम लोग वाईआरएफ के जिम में इंट्रोड्यूस हुए और फिर कभी-कभी यहाँ वहाँ अवार्ड शोज पे मिलना जुलना होता था। हम लोग काफ़ी अच्छे दोस्त थे, चाहे साल में एक बार भी मिलते हो, पर पूरी बात करते थे कि कैसा है सब कुछ, पूरी मतलब सारी अपनी प्रॉब्लम्स भी शेयर कर लेते थे उसी दौरान। आ, मुझे अच्छा लगता था तभी भी और लगता था कि यार लेकिन कुछ कुछ अलग है, कुछ अलग किस्म का लड़का है, इस, इसके साथ ना बैठ के बात करनी पड़ेगी, पूरी बात करनी पड़ेगी। और फिर अप्रैल 2019, थर्टीन अप्रैल, सुशांत और मैं रोहिणी अय्यर जी की पार्टी पे मिले। वहां से हमारा रिश्ता फिर एक्चुअली शुरू हुआ। और प्यार तो सुशांत ने तो बोला उसको एक ही दिन में हो गया, पर मैंने एक्चुअली बोला था कि दो तीन महीने <laughs> दो मुझे, मैं बताती हूँ, ये I love you जो वर्ड है बहुत बड़ा वर्ड है, और मुझे क्या पता था कि इस I love you word की सजा मुझे अब तक इस तरह काटनी पड़ेगी।
आप और सुशांत एक दूसरे से मिलने लगे, आ, आप कुछ महीनों बाद उनके साथ रहने भी लगी, you became his partner. ये बताइए, this was a romance therefore from April 2019 धीरे धीरे बढ़ता गया और eventually you moved in with him, आप उनके घर रहने लगी।
You saw this as a long term relationship. आपने देखी थी कि इसमें लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप है, एक दिन मैं शादी करूंगी। किस तरह से आप देख रही थी ये रिलेशनशिप?
uh, तो सुशांत और मेरा एक रनिंग पर्सनल एनेक्डोट मैं आपके साथ शेयर करती हूँ कि uh, हमने कभी ऐसे फॉर्मली शादी की बात नहीं की। ऑफ कोर्स लॉन्ग टर्म अब तो लग रहा है कि दूसरे जन्म तक भी चलेगा। uh, एक बात मैं जरूर करती थी कि मुझे एक छोटा सुशांत चाहिए, उसी की तरह उसी के फेस का एक छोटा सुशी। और ये हमारा एक रनिंग जोक था जो ऑब्वियसली जोक भी नहीं, एज अ कपल हम लोग डिस्कस करते थे। इससे इससे आपको पता चलेगा कि हमारा किस तरीके का रिलेशनशिप था।
What attracted you to Sushant?
What didn't? <laughs> Um, he was uh, the most honest uh, human being I met. उनके सामने आप you know you become more you. उनसे मिलकर मैं अपने आप से मिली और uh, उन्होंने मुझे जिस uh, जिस वे में uh, जिस नज़र से देखा, जिस uh, प्यार से देखा, उस नज़र से मैं अपनी नज़रों में ऊपर हो गई। और uh, हमारा रिलेशनशिप एक्चुअली हम लोग हमारी जो फ्रेंडशिप थी that was the basis of our relationship, the trust and the honesty, the understanding कि uh, दूसरा बंदा आपको पूरी तरह समझता है, चाहे आप लो हो, हाई हो, uh, ये हो वो हो, कोई फर्क नहीं पड़ता।
और 8 जून को रिया चक्रवर्ती ने सुशांत का घर छोड़ दिया। उसके 6 दिन बाद यानी कि ठीक 14 जून को सुशांत सिंह राजपूत की रहस्यमयी हालत में मौत हो गई। 8 जून को आखिर क्या कुछ हुआ था, इस एक्सक्लूसिव इंटरव्यू में रिया ने 8 जून के रहस्यों से पर्दा उठाया।
जून 8 की मैं आपको स्पेसिफिकली बात करता हूं, क्या हुआ? आपको घर क्यों छोड़ना पड़ा? आप दिसंबर से उनके साथ रह रही थी, लेकिन जून 8 2020 आप सुशांत का घर छोड़ती है, क्यों?
तो मई मिड ऑनवर्ड सुशांत कूर्ग, जो कि साउथ इंडिया में एक टाउन है, वहां शिफ्ट होने की <clears throat> प्लानिंग और तैयारी कर रहे थे। उन्होंने अपने लॉयर और अपने घर में जो फ्लैटमेट्स हैं और एक दूसरे दोस्त आयुष शर्मा को भी फोन करके पहले बीर शिफ्ट होने का उनका प्लान था। वो काफी कंसिस्टेंटली एक घर ढूंढ रहे थे शिफ्ट होने के लिए।
He wanted to leave to Coorg,
He He wanted to move to Coorg
move to Coorg in May 2020,
in May 2020. And I in fact have messages उनके लॉयर के साथ कि आप प्लीज घर आइए, उनको हेल्प कीजिए। He wants to move there, he wants to set up something वहां पे।
leave stardom completely.
बोल तो रहा था, but I thought maybe he thought maybe I'll stay 6 months there, I'll do a film and I'll keep that as my base. Uh, he was very different. He was not very into ये, uh, Mumbai life and city life. He was not a very big fan of that. He wanted, uh, पहाड़, पीस, खेती, uh, ये उनके सपने थे। इनफैक्ट ये हमारे सपने थे कि हम कहीं और रह के साल में एक पिक्चर कर ही सकते हैं मुंबई में, और क्या पता साथ ही कर लें तो क्या ही बात हो।
जून एट्थ को क्या हुआ वो पूरा दिन हमें बताइए।
जी, <clears throat> तो सुशांत कूर्ग, अ, शिफ्ट होने की तैयारी कर रहे थे और contrary to, uh, the allegations on me कि मैं नहीं उनको जाने दे रही थी, uh, मैं काफी अंडरस्टैंडिंग थी उस बात को लेकर और मुझे लगा कि if that's better for him, which I felt it would have been better for him, uh, then that's that. Uh, long distance relationship भी होता है, मैं कुछ महीने वहां बिता सकती हूँ, कुछ महीने अपने घर पे बिता सकती हूँ। और, uh, चलता रहा जैसे through the lockdown Sushant डिप्रेशन kicked in again. There were phases, कभी वो ठीक होते थे, कभी वो ज्यादा डिप्रेस्ड होते थे। It's, uh, it's been diagnosed as bipolar disorder. तो in this particular phase he was up and down on a very frequent basis, uh, like on a daily basis, like Monday up, Tuesday down, within the same day as well. And I, in fact, uh, इस, इस बात से मुझे बहुत घबराहट हुई थी, and which is why on 3rd June I contacted Doctor Kersi Chavda कि उनके जो साइकाइट्रिस्ट, uh, थे कि आप प्लीज एक बार उनसे बात कीजिए, मुझे लग रहा है वो फिर से डिप्रेशन में जा रहा है और पैरानोया भी हुआ है उसे, और मेरे पास वो चैट भी है, uh, तो आप उनसे बात कीजिए और see what, what medication does he require medication. और सुशांत की डॉक्टर कर्सी चावड़ा से बात भी हुई 3 जून को। डॉक्टर कर्सी चावड़ा को लगा yes he does need medication, yes he is slipping into a depression, लेकिन Sushant was behaving very slightly aloof with me और बार बार मुझे कह रहे थे कि तुम घर जाओ, और ये घर जाओ घर जाओ uh, कहीं सेकेंड थर्ड जून से, फर्स्ट जून से ही शुरू हो गया था कि मुझे तो कूर्ग शिफ्ट करना ही है, uh, तुम घर जाओ, क्योंकि मेरी एंजाइटी, मुझे भी एंजाइटी अटैक्स हो रहे थे मई के महीने में और जून के महीने में, और वो मेरी हालत भी देख के सुशांत को अच्छा नहीं लग रहा था। वो बोल रहा था जाओ घर जाओ, ठीक हो और शायद मेरी मदद करो, फिर उसके बाद कूर्ग शिफ्ट, तुम ही ठीक नहीं रहोगी तो मेरी हेल्प कैसे करोगी।
तो एट्थ जून को आ, मेरी एक थेरेपी सेशन बुक थी डॉक्टर सूजन वॉकर के साथ इलेवन थर्टी ए एम की। तो दैट गोज टू प्रूव कि मेरा कोई इरादा नहीं था एट जून को जाने का। मैं अपने घर पे थेरेपी सेशन नहीं कर सकती थी। मैं नहीं चाहती मेरे मॉम डैड मुझे उस हालत में देखें। आ, मुझे एक ब्रेव फेस उनके लिए रखना पड़ता है क्योंकि कोई भी मॉम एंड डैड अपने बच्चे को ऐसा नहीं देखना चाहेंगे। इसलिए एट जून को जब मेरी थेरेपी सेशन थी, मैंने सुशांत को बोला कि मेरी थेरेपी सेशन है और उन्होंने मुझे कहा कि नहीं, आप थेरेपी सेशन यहाँ मत करो, आप घर जाओ। तो मैंने कहा पर मुझे थेरेपी सेशन करके जाने दो। उन्होंने बोला नहीं, आप थेरेपी सेशन के पहले जाओगे, आ, क्योंकि मेरी बहन आ रही है। मैंने उनको फोन किया है, वो पिछले पूरे जून के महीने में वो अपनी बहनों से, अपने पिताजी से लगातार फोन पे बात करते रहे कि हाँ मैं कूर्ग शिफ्ट होने का प्लान कर रहा हूँ, तो क्या आप में से कोई मेरे साथ आएंगे, मुझे हेल्प करेंगे? और uh, कोई जवाब नहीं आ रहा था कि वो आएंगे या नहीं आएंगे। फाइनली एट्थ को जब उन्होंने मुझे बोला कि तुम घर जाओ ही जाओ, तो मैंने बोला मैं जाती हूँ, पर एक ही कंडीशन है मेरी कि आपकी बहन जो बॉम्बे में रहती हैं, गोरेगांव में रहती हैं, मीतू जी, वो आए, वो यहाँ होंगी तो मैं जाऊंगी। इनफैक्ट मैंने उन्हें बोला था कि अभी 12 बजे हैं, कितने बजे आएंगी मीतू जी, तभी मैं जाऊंगी जब वो बिल्डिंग के नीचे होंगी। उन्होंने कहा नहीं, वो एक दो घंटे में आने वाली है, आपको उनके आने से पहले जाना होगा। और हाँ, आ, मेरे और उनके परिवार के रिश्ते कुछ खास नहीं थे। They were strained from inception, शुरुआत से काफी तकलीफें थी। उनकी फैमिली को मैं अब तो जायज ही क्लियर ही हो गया है कि बिल्कुल भी पसंद नहीं हूँ। आ, मेरी ऐसी स्ट्रॉन्ग इमोशंस ना थे ना है उनके लिए। आ, और जब कोई आ, इंसान मेंटल हेल्थ, डिप्रेशन या किसी भी हेल्थ प्रॉब्लम से गुजर रहा होता है तो फैमिली का वहां होना बहुत जरूरी होता है। इस बात को मैं समझती हूँ, जानती हूँ, मानती हूँ। इसीलिए मैं चाहती थी कि उनकी बहन आए और तो ही मैं जाऊं। तो जिस दिन मैं निकली, आई इंश्योर्ड कि मीतू सुशांत सिस्टर वहां पे हूं, और वो थी।
rhea chakraborty पर आरोप है कि sushant singh rajput के डिप्रेशन की बात को उन्होंने जानबूझकर फैलाया, जबकि सुशांत बिल्कुल नॉर्मल थे। इस आरोप पर रिया ने सफाई दी। रिया ने दावा किया कि सुशांत को यह परेशानी 2013 से ही थी।
Let me come to a question. एक सवाल मैं बार बार आपसे पूछना चाहता हूं क्योंकि ये बार बार आ रहा है, डिप्रेशन।
अब मुझे आज सच्चाई चाहिए। Was Sushant suffering from depression? क्या सुशांत की तबीयत इतनी खराब हो गई थी कि आपको उनके, उनको इतने डॉक्टरों को मिलाना पड़ा? ये कब से डिप्रेशन में चले गए? क्योंकि ये सबसे जो बड़ा सवाल है कि क्या वाकई सुशांत बाइपोलर ट्रीटमेंट के लिए इतने डॉक्टरों के पास बंबई जा रहा था, क्या जरूरत थी, या आप उनको कह रही थी नहीं सुशांत यू आर डिप्रेस्ड और उनको उन डॉक्टर्स के पास लेकर जा रही थी, जबरदस्ती लेकर जा रही थी?
मैं ऐसा क्यों चाहूंगी? अगर आप अभी इतने सारे एलिगेशंस लगे हैं मेरे पे, अगर सब मुझे इतना ही मतलब ही समझते हैं तो मेरी तो पिक्चर है सुशांत के साथ। हम लोग एक पिक्चर कर रहे हैं, मेरी लाइफ की सबसे बड़ी पिक्चर। मैं क्यों नहीं चाहूंगी कि ये पिक्चर हो? मैं क्यों नहीं चाहूंगी कि वो सब कुछ सही हो उसमें? आ, मेरा आ, प्यार और मेरा कोस्टार दोनों साथ ही साथ कमाल हो उस फिल्म में। सुशांत को डिप्रेशन था, वो इतना सिवियर एंजाइटी उसको शुरू में था, एंजाइटी पैनिक अटैक्स, कि वो एक साइकाइट्रिस्ट से खुद मिलना चाहते थे। उन्होंने ये रिक्वेस्ट की मुझे। इनफैक्ट मेरी फैमिली में ऐसी कोई हिस्ट्री नहीं है, मैं इतनी वेल वर्स्ड नहीं थी उस वक्त मेंटल हेल्थ से और डिप्रेशन से और एंजाइटी से। एक बहुत बड़ी चीज मेरे लाइफ में आई है। मुझे फिर समझ में आया, पहले मुझे लगा कि क्यों ये ये ठीक है चला जाएगा एक दो दिन में, फिर वो इंसिस्ट किया कि उसको एक साइकाइट्रिस्ट को मिलना ही है। और हम एक नहीं, हम चार पांच रेप्यूटेड टॉप नॉच साइकाइट्रिस्ट से मिले हैं जिनके साथ सुशांत अंडरवेंट ट्रीटमेंट। वो हिंदुजा हॉस्पिटल में एडमिट हुआ है डिप्रेशन के लिए अंडर डॉक्टर कर्सी चावड़ा, जो एक रेप्यूटेड डॉक्टर हैं। उसके अलावा डॉक्टर परवीन दादा चंजी भी उनकी डॉक्टर रह चुकी हैं। क्योंकि वो ट्रैवल कर रही थी, सुशांत ने डॉक्टर कर्सी चावड़ा पे शिफ्ट किया और सुशांत खुद डॉक्टर को मिलके चूज करता था whether or not he wanted to continue treatment with such and such doctor, yes or no, depending on the interaction.
Medication कौन दे रहा था? डॉक्टर दे रहे थे, आप दे रहे थे?
डॉक्टर्स प्रिस्क्रिप्शन देते हैं, उस प्रिस्क्रिप्शन के बगैर आप कहीं से ये दवाइयां नहीं ला सकते हो। These are prescribed medications. Four doctors, maybe twenty twenty five prescriptions weekly. In fact आप एक वीक लेट भी वो प्रिस्क्रिप्शन नहीं ले सकते हो।
Did you find the doctor for Sushant?
No, I didn't.
कि सुशांत आपके मिलने से पहले, अप्रैल 2019 मिलने से पहले इन डॉक्टरों से मिल रहा था, या आपसे जब रिलेशनशिप शुरू हुई उसके बाद उनसे मिलने लगा?
2013 में उन्होंने मुझे बताया था कि वो एक साइकाइट्रिस्ट से मिल चुके हैं। उसके बीच में मुझे नहीं पता कि वो किन किन से मिले होंगे या नहीं मिले होंगे, लेकिन हाँ वो एक दवाई जरूर लेते थे जो बाद में उन्हें डॉक्टर कर्सी चावड़ा ने प्रिस्क्राइब की। तो मैंने बोला अरे ये तो वही दवा है जो तुम लेते हो। और तब मुझे समझ आया कि शायद आ, किसी साइकाइट्रिस्ट से वो मिले भी होंगे 2013। और हरीश
सुशांत खुद जानते थे कि उनको इस तरह की मेंटल डिप्रेशन थी?
जी, और उनकी जो मदर हैं, जो who passed away, जिनसे वो बेहद प्यार करते थे, और इनफैक्ट मुझे लगता है कि उनके डिप्रेशन का बहुत एक बड़ा रीजन ये है कि वो अपनी माँ के बिना नहीं जी पा रहे थे। वो भी मेंटल इलनेस की शिकार थी और उन्हें भी डिप्रेशन था, और वो इसी कारण एक्चुअली uh, उनकी she was no more.
ये मेंटल हेल्थ की वजह क्या कहीं ना कहीं सबसे बड़ा प्रॉब्लम आपके रिलेशनशिप में आ गया कि you were struggling to deal with the fact कि सुशांत जो है may be suffering from डिप्रेशन, क्या ये कहीं एक वजह थी? आप दोनों, आप कह रही हैं आप दोनों एक दूसरे से बेहद प्यार करते थे, लेकिन उस प्यार के बीच ये जिस तरह से डिप्रेशन उन्हें हो रहा था, कहीं ना कहीं क्या ये एक तरह से आपको धीरे धीरे दूर हटाने लगा?
एक्चुअली क्वाइट द ऑपोजिट, ये हमें काफी क्लोज ले आया, क्योंकि अगर आप किसी के लिए आप एक केयर टेकर बन जाते हो, almost like a nurse, almost like a mother, आपको उनकी हर गलती माफ होती है, आपको उनसे आ, ऐसा ऐसा प्यार हो जाता है कि आ, उसमें कोई कंडीशंस नहीं होते, आप उन्हें पूरी तरह समझते हो और वो भी अपनी सारी सच्चाई आपसे शेयर करते हैं। When someone shares their fears with you, it really changes the relationship, क्योंकि अब कोई फसाद और कोई झूठ नहीं रहा। And Sushant did that with me and as did I with him. हमारी एक कमाल की दोस्ती शुरू हुई और ऐसा नहीं था कि वो चौबीसों घंटे डिप्रेस्ड रहते थे, कुछ दिन उनके बहुत खराब होते थे। इनफैक्ट दिसंबर में वो काफी ठीक हो गए थे डॉक्टर कर्सी चावड़ा की वजह से, और वो मैसेजेस भी हैं मेरे पास कि मैंने डॉक्टर को मैसेज किया कि फाइनली ही is fine, ये I am so happy.
ये इतने भी मैसेजेस जितने आप और वो प्रोफेशनल डॉक्टर्स के बीच हैं, क्या ये आपके पास हैं?
सारे के सारे।
क्या ये मैसेजेस आपने ईडी के सामने रखे हैं, मुंबई पुलिस के सामने रखे हैं?
जी जी।
और अगर कल सीबीआई आए या नारकोटिक्स ड्रग्स का कंट्रोल के जो लोग आए, आप उनके सामने रखेंगे?
जी, ईडी ने ऑलरेडी मेरे फोन के सारे बैकअप्स ले लिए हैं, मुंबई पुलिस ने मेरे सारे फोन्स देख लिए हैं, और ऑफ कोर्स मैं सीबीआई को सब कुछ दूंगी और एनसीबी को सब कुछ दूंगी। मैं, मैं यहाँ कोऑपरेट कर रही हूँ, लेकिन लोग बाहर इतनी कहानियां बना रहे हैं कि मेरे घर के अंदर मेरी माँ अस्पताल में एडमिट होने वाली है कल। क्या मुझे अपनी इनोसेंस प्रूव करने का मौका नहीं मिलेगा?
rhea chakraborty पर सबसे बड़ा और सबसे गंभीर आरोप ड्रग्स की डीलिंग करने और सुशांत को उनकी जानकारी के बिना ड्रग्स देने का लगा। इस इंटरव्यू में rhea chakraborty से ड्रग्स को लेकर सामने आई चैट्स पर सवाल किए गए। रिया ने दोनों ही आरोपों पर अपनी सफाई दी।
अब मामला आ रहा है नारकोटिक्स का, एंड नारकोटिक्स ड्रग कंट्रोल भी आपको क्वेश्चन कर सकती है, क्योंकि कहीं ना कहीं ये सवाल उठ रहा है कि क्या रिया का ड्रग पेडलर्स, ड्रग डीलर्स के साथ कोई कनेक्शन है?
ये यही बचा था ना अब मेरे ऊपर डालने के लिए कि इस लड़की को इतना क्रूसीफाई कर दो। मैं तो बोलती हूँ एक बंदूक के ले आओ, मेरी फैमिली लाइन से खड़ी हो जाएगी, गोली मार के उड़ा दो हमें, नहीं तो हम ही सुसाइड कर लेते हैं, फिर कौन रिस्पॉन्सिबल होगा? I deny all these allegations, they are absolutely baseless. और मैं इनके डिटेल्स में सिर्फ एक रीजन के लिए नहीं जाना चाहूंगी कि ये मेरे आगे के इन्वेस्टिगेशन और केस को तंग कर सकता है।
फिर भी मैं पूछूंगा और आप अपना जवाब दे सकती है। तीन चैट्स है। 2017 में एक चैट होती है एक होटेलियर गौरव आर्या के साथ, जहां कहा जाता है कि आप एक तरह से एमडीएमए ट्राई करना चाहती है। आप कहती हैं मैरुआना के बारे में बात होती है, in case we speak about hard drugs I haven't done too much, tried MDMA once. ये मैसेज व्हाट्सएप का सब चैनल्स पर चल रहा है, ये 2017 में है। आपने कभी एमडीएमए लिया है?
जी नहीं, I have never taken any drugs and I
तो ये tried MDMA once,
never, and I am willing to do a drug test.
so you deny this conversation with Gaurav Arya?
I deny. Yes.
You don't know him?
No, I do know him, but I deny the contents of this conversation and I will like to reserve the rest of this for the investigation.
In 2019 एक जया करके है आपकी दोस्त, उसके साथ भी एक कॉन्वर्सेशन होती है जहां कहा जाता है कि कहीं ना कहीं आप चाय में सीबीडी डाल दीजिए, जो एक तरह से कैनबिस से जुड़ी हुई है, ड्रग से जुड़ी हुई है, लेकिन प्रिस्क्रिप्शन भी है। मैं पूछना चाहता हूं, आप सुशांत को सीबीडी क्यों देना चाहती थी? यह कहा जाता है चाय के प्याले में आप सीबीडी डालिए।
मैं नहीं देना चाहती थी। उन, उन्होंने जया से एक ऑल्टरनेटिव थेरेपी मांगी थी और उन, उनकी आपस में कोई बात हुई थी जिसकी सिर्फ कोऑर्डिनेशन मेरे फोन पे है। आ, ना मैंने उनके चाय में कुछ डाला, उन्होंने खुद किया होगा जो किया होगा, लेकिन again sir, I don't want this to interfere in my investigation, so I don't want to continue this.
Fair enough. My third one is 2020 Samuel Miranda का एक कॉन्वर्सेशन आया हुआ है कि स्टॉक इज ओवर। इससे यह पता चलता है कि या तो आप ड्रग ले रही थी या सुशांत ले रहा था। सच्चाई क्या है?
It's unfortunate कि किसी के गुजर जाने के बाद हमें उनकी वाइसेस को ऐसे एक्सप्लॉइट करना होता है, पर अब मेरे पास कोई ऑप्शन नहीं है। Yes, Sushant used to smoke marijuana और हाँ, वो काफी रेगुलरली पीते थे, मुझसे मिलने से पहले से पीते थे। इनफैक्ट केदारनाथ की शूटिंग या उससे जरा सा पहले से उन्होंने शुरू किया था ये।
और uh, मैं इनफैक्ट उन्हें कंट्रोल करने की कोशिश करती थी, सिर्फ इसी डिपार्टमेंट में मैं उन्हें कंट्रोल करने की कोशिश करती थी, मैं कट डाउन करने की कोशिश करती थी, लेकिन he was a man of his own choices, he was a grown man who chose what he wanted to do and nobody could stop him.
You did not encourage him to take drugs.
Absolutely not. In fact I have a chat.
Even though he was on the habit, वो ड्रग पर है, लेकिन आपने कभी उनको एनकरेज नहीं किया। You didn't try to stop him.
नहीं, मैंने I tried to stop him. I tried to stop him and I tried to tell him to reduce it. But it is something he would do. I never uh, indulged in any kind of drugs.
Here is a man in depression, he is taking drugs. Isn't that a serious situation to be in? I mean, it must have been therefore difficult for him. And you're saying you were unable to stop the person you loved so much.
Exactly, which is why I'm, which is my main point that Sushant did exactly what he wanted to do. If he wanted to smoke drugs, he would smoke drugs. If he wanted to take medication, he would take medications. If he didn't want, nobody on earth could convince him.
And you have never taken drugs with him.
Uh, no.
Chakraborty और सुशांत सिंह राजपूत के परिवार के संबंध और रिश्ते अच्छे नहीं थे, ये बात किसी से छुपी नहीं है, लेकिन इसके लिए रिया को ही जिम्मेदार ठहराया जाता रहा है। रिया पर आरोप लगा कि उसने ही सुशांत को उसके परिवार से दूर कर दिया। आज तक को दिए इंटरव्यू में रिया ने इस आरोप को नकार दिया।
पहली बात तो मैं उनको उनके बहन के साथ ही तो लास्ट में तो उनके बहन के साथ थे ना, आठ से लेकर तेरह तक। तो आइसोलेशन की बात कहाँ आती है अगर मैं बोल रही हूं कि बहन ही आए। दूसरी बात, फेब में वो अपने बहन और जीजाजी ओपी सिंह से बांद्रा के एक कैफे में मिलके अच्छे से खाना खा रहे हैं, बात कर रहे हैं, स्माइल कर रहे हैं। ये पिक्चर आपको पब्लिक डोमेन में मिल जाएगी। तो कहाँ आती है बात आइसोलेशन की? तीसरी बात, जैन ट्वेंटियथ को वो चंडीगढ़ गए हैं बाय रोड अपनी सिस्टर और brother in law OP Singh के घर रहने। अब वो एक रात या दो रात रह के वापस आ गए। अगर मैं आपके ब्रदर को आइसोलेट कर रही हूं तो आप क्यों नहीं उन्हें रोकते? जब वो चंडीगढ़ आए हैं आप क्यों नहीं उन्हें रोकते? क्यों आए हैं वापस? वो नहीं रहना चाहते थे आपके साथ, उन्हें आप शायद नहीं पसंद हो। इसमें मेरी कोई गलती नहीं, मेरे चैट्स पढ़ लीजिए उनके साथ, मुझे पता भी नहीं था वो वापस आ रहे हैं।
फरवरी में ओपी सिंह जी महाराष्ट्र के पुलिस अफसर को व्हाट्सएप करते हैं, कहते हैं मुझे लगता है मेरे भाई, मेरे जो सुशांत की जो जिंदगी है वो खतरे में कहीं है, आप कुछ देखिए। कहीं ना कहीं उनको भी संदेह था कि आपके साथ रहने से उनके भाई के जिंदगी को कोई खतरा रह सकता है।
देखिए, वो एक ऑफिसर हैं जो यूनिफॉर्म में है, I am sure he understands the protocol. अगर उनको इतनी तकलीफ थी तो वो उनके साथ कैफे में बैठ के हंसते हुए मुस्कुराते हुए खाना क्यों खा रहे थे वही फरवरी के उसी उसी टाइम ड्यूरेशन में? वो जाके रिटन कंप्लेंट लिख देते, उनकी बात तो कोई मान ही लेता। आ, ये टेक्स्ट मैसेज में कहने से कि उनको बुला के उनको पीटो, ये उनकी लैंग्वेज है। आप रिया को पकड़ लीजिए और उसे मारिए, ये है उनके टेक्स्ट में। ये कहां से वैलिड हुआ?
रिया, आपके और सुशांत के फैमिली के बीच में रिश्ते कैसे थे और सुशांत के आपके फैमिली के साथ कैसे रिश्ते थे?
Uh, मेरे सुशांत के फैमिली के साथ रिश्ते uh, अच्छे नहीं थे क्योंकि अप्रैल में जब मैं सुशांत को मिली थी 2019 में, uh, शुरू के 10 दिन में उनकी बहन प्रियंका और उनके ब्रदर इन लॉ सिद्धार्थ, जो कि सुप्रीम कोर्ट के लॉयर्स माने जाते हैं, वो रह रहे थे सुशांत के साथ। उनकी बहन और मेरे साथ एक हादसा हुआ जो उन्होंने काफी शराब पी के मुझे इनअप्रोप्रिएटली गलत जगहों पे छूने की कोशिश की और
प्रियंका जो है,
प्रियंका जी ने। और अगले दिन मैंने सुशांत को, अगले दिन मेरा शूट था, मैं चेन्नई गई थी अपनी फिल्म के मुहूर्त के लिए। मैंने सुशांत को फोन पे बताया कि उसने बोला तुम क्यों चली गई रात को, आधी रात को। मैंने बोला ऐसा ऐसा हुआ मेरे साथ। अगले दिन जब मैं चेन्नई में थी, सुशांत और उसकी बहन की आपस में खुद लड़ाई हुई इस बारे में। सुशांत ने मुझे टेक्स्ट भेजे हैं जो अभी भी पब्लिक डोमेन में है, जहां वो खुद कह रहा है कि my sister is manipulating me again, उसने मोलेस्टेशन किया है under the influence of alcohol, और वो अपने ब्रदर इन लॉ को भी बोल रहे हैं सिद्धार्थ की सिद्ध सिड भाई आप भी जानते हैं किस तरह की है वो।
You are maintaining that Priyanka was drunk and tried to molest you. उन्होंने आपको मोलेस्ट करने की कोशिश की, आप मेंटेन करती हैं ये,
जी, एब्सोल्युटली,
यानी कि आप और सुशांत के परिवार में रिश्ते बिल्कुल बिगड़ गए थे।
शुरू से ही खराब थे। इनफैक्ट uh, उसके बाद वो वापस चली गई और उन्होंने कोशिश की सुशांत पर केस करने की।
But if you love Sushant so much, why don't why didn't you reach out to the family? परिवार, अगर आप सुशांत से इतना प्यार करती थी, उनके साथ शादी एक दिन करना चाहती थी, परिवार को साथ देने की आपने कोशिश क्यों नहीं की?
मैंने की कोशिश। जब नवंबर में वो वाटरस्टोन क्लब आए थे सुशांत को मिलने, जब उनकी तबीयत बहुत खराब थी, I didn't know the other sisters. अगर प्रियंका के साथ मेरा रिश्ता खराब था या अच्छा था, बाकियों के साथ तो कोई रिश्ता नहीं था। मुझे नवंबर में पता चला कि उनकी एक बहन मुंबई में भी रहती है। जिस वक्त वो लोग आए नवंबर में, मुझे तब एहसास हुआ कि इनकी एक बहन मुंबई में भी रहती है, मीतू जी। और जब उनकी बहनें आई, इनफैक्ट उनकी जो बड़ी दीदी है, मैंने उनके पैर छुए मिलते ही। मैंने प्रियंका को गले लगाया वाटर स्टोन में कि जाने दो, जो भी हुआ, अभी आपके भाई की मेंटल हेल्थ सबसे जरूरी चीज है।
आप आए, बहुत अच्छा हुआ, मैं यही तो सोच रही हूँ, दो महीने से लड़का रो रो के आपको बुला रहा है कि दीदी मैं ठीक नहीं हूं, आ जाओ आ जाओ, आप क्यों नहीं आए? और उनको रातों रात वाटर स्टोन में छोड़ के चली गई उस हालत में। अगर उन्हें लग रहा था कि मैं उसके लिए सही लड़की नहीं हूं, अगर उन्हें लग रहा था कि मैं उसे आइसोलेट कर रही हूं और वो डिप्रेशन में है, तो वो क्यों छोड़ के गई है उन्हें उसे वाटर स्टोन में? क्या मैं वहां खड़ी थी बंदूक लेके कि आप निकलिए यहां से? नहीं ना। तो क्यों गए वो? जब वो चंडीगढ़ गया क्यों नहीं रोका उसे? रिटर्न कंप्लेंट क्यों नहीं दी? जब बॉम्बे आए उसके साथ कैफे में बैठ के हंस के खाना खाने के बजाय आपने कंप्लेंट क्यों नहीं दी?
तो आप कह रही है न केवल आपके रिश्ते सुशांत के फैमिली में बिगड़ गए थे, कहीं सुशांत के भी रिश्ते अपने फैमिली से बिगड़ गए थे, क्योंकि हमारे सामने इतने वीडियोस हैं जहां सब फैमिली एक साथ है, वो अपने बहनों के साथ है, लग रहा है बड़ा नॉर्मल लग रहा है, और Sushant looks like he is happy, खुश नजर आ रहा है अपने परिवार के साथ। आज आप मुझे कह रही हैं कि वो रिलेशनशिप उतनी नॉर्मल नहीं थी जितनी लोगों को लगती है। वो वीडियोस देखकर तो हमें सब लगता है कि नॉर्मल रिलेशनशिप थी।
करेक्ट करेक्ट, एब्सोल्युटली। और मैं ये मानना चाहती थी कि उसकी फैमिली और उसका रिश्ता अच्छा है। मैं चाहती थी कि फैमिली इन्वॉल्व हो जाए, मैं चाहती थी कि फैमिली मेंटल हेल्थ में भी इन्वॉल्व हो जाए, फैमिली सब समझे, लेकिन वो आते थे, उनमें क्या अनबन होती थी, वो लोग एक ही दिन में बिछड़ जाते थे। उनकी बहन मीतू जैन में चंडीगढ़ से आने के बाद उनकी बहन मीतू सुशांत के घर में रह रही थी। मैंने उनके साथ कोशिश भी की, हमने साथ में एक ट्रांसेंडेंटल मेडिटेशन का कोर्स किया है छह दिन। अगर उनको मुझसे इतनी नफरत थी तो मेरे साथ छह दिन पैनकेक्स, पिज्जा और ट्रांसेंडेंटल मेडिटेशन क्यों कर रही थी वो? ये कैसा आइसोलेशन हुआ?
एंड द फादर सिंह साहब से?
sushant singh राजपूत और उनके पिताजी के रिश्ते इन सुशांत वर्ड्स बचपन से काफी अच्छे नहीं थे, क्योंकि उनके पिताजी ने उन्हें बहुत यंग एज में छोड़ दिया था। वो अपनी मॉम को बहुत चाहते थे और बहुत मिस करते थे, और क्योंकि उनके पिताजी ने उनकी मदर को छोड़ दिया था, Sushant was very hurt about that. Naturally as a कोई भी छोटा बच्चा अपनी माँ के लिए ये बात जरूर फील करेगा। मेरी सुशांत की लाइफ में आने से पहले 2019 में Sushant had not met his father for five years.
Sushant Singh Rajput के परिवार ने रिया चक्रवर्ती और उसके परिवार पर 15 करोड़ रुपए ट्रांसफर करने का आरोप लगाया। इसके अलावा सुशांत की कंपनियों में हिस्सेदारी लेने और उनके पैसों से फ्लैट खरीदने के आरोप भी लगे। क्या रिया और उसका परिवार सच में सुशांत के पैसों पर जी रहा था? देखिए इन आरोपों का रिया ने क्या जवाब दिया।
कि सुशांत के परिवार ने कहा है कि सुशांत सिंह राजपूत फैमिली सेज कि आपने 15 करोड़ सुशांत सिंह राजपूत से लिए। ये उनके फादर का कंप्लेंट है जो पटना पुलिस में जो दायर है। In 2019 Sushant had 17 crore in his account, 17 crore उनके अकाउंट में थे 2019 में। कुछ महीनों में 15 करोड़ ट्रांसफर हुए to accounts not linked to this. It should be investigated कि ये पैसा कहां गया, ये डिफ्रॉड आपने किया। आप पर जो गंभीर आरोप ये है कि ये एक तरह से मनी लॉन्ड्रिंग था या फ्रॉड था आपका।
करेक्ट,
17 करोड़ कहां गए रिया?
यही तो मैं पूछ रही हूं, कहां है वो सत्रह करोड़ जो मेरे बैंक अकाउंट में दिखने चाहिए? और I am being investigated. मुझे मुंबई पुलिस इन्वेस्टिगेट कर चुकी है, मुझे ईडी इन्वेस्टिगेट कर चुकी है, आगे जाके सीबीआई भी करेगी और उसके आगे जाके अब सुनाई दे रहा है कि एनसीबी भी करेगी, और मैं सारे इन्वेस्टिगेशंस में कोऑपरेट करूंगी। आप मुझे बताइए, आप क्यों नहीं बताते ये पंद्रह करोड़ कहाँ है? क्योंकि मेरे अकाउंट में नहीं है। अब जो मुझे समझ आया है, क्योंकि सुशांत के बैंक स्टेटमेंट्स भी पब्लिक हो गई हैं, कि उसके अकाउंट में भी नहीं थे। और अगर उनके पिताजी उनसे कभी मिले ही नहीं हैं तो उन्हें कैसे पता कि ये सत्रह करोड़ आए थे सुशांत के अकाउंट में या गए थे?
आपके नाम पे कुछ प्रॉपर्टीज कहे जा रहे हैं जो आपने आप, आपके नाम पे किए या आपके परिवार पर। ईडी एक प्रॉपर्टी जो आपकी खार ईस्ट में कही जा रही है आपके नाम पर है, एक प्रॉपर्टी कही जा रही है रायगढ़ में कि ये प्रॉपर्टी करोड़ों के हैं और आपकी इनकम टैक्स रिकॉर्ड्स के, के बारे में देखें तो नेटवर्थ आपका 10 लाख से 12 लाख और 14 लाख होता है। तो इतने प्रॉपर्टीज कहां आ गए? खार में आपकी कोई प्रॉपर्टी है?
जी, तो खार ईस्ट में मेरी एक प्रॉपर्टी है जो मैं सुशांत से मिलने से पहले खरीदने की कोशिश में लगी थी। उसका जो पेड अप कैपिटल मैंने दिया है, it's a 72 lakh rupee property, out of which 50 lakhs is a bank loan by HDFC bank. सारे पेपर्स और प्रूफ मैं ईडी को ऑलरेडी दे चुकी हूँ और मेरे पास हैं। इसका बैंक लोन अभी भी भरा जा रहा है। मुझे पचास लाख रुपए अभी देने हैं। सत्रह हजार का मेरा ईएमआई है मंथली, जो अब मैं पता नहीं कहां से दूंगी, क्योंकि मेरी लाइफ तो कंप्लीटली खारिज कर दी है सुशांत के परिवार ने। दूसरी बात, जो उसका पहला पेड अप कैपिटल है बीस या पैंतीस, तीस लाख का, वो मैंने अपने सेविंग से भरे हैं। ये एक तीन सौ स्क्वायर फुट का घर है, आप घुसेंगे खत्म हो जाएगा।
सो सुशांत सिंह राजपूत के जो अकाउंट्स थे, Kotak Mahindra, HDFC, Standard Chartered, आप कह रही है इन तीनों बैंक के अकाउंट से कहीं आपके अकाउंट में कोई पैसा नहीं गया। आपने ईडी को कहा एक पैसा आपका नहीं गया आपके नाम पर।
जी,
सुशांत के अकाउंट से एक भी पैसा आपके या आपके परिवार के व्यक्ति के पास नहीं गया है।
Absolutely zero rupees have been transferred from any of Sushant's accounts to any of my family members' accounts or me.
The only transaction that's happened between both our accounts is कि मैंने अपने अकाउंट से थर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज सुशांत को ट्रांसफर किए थे, क्योंकि एक दिन मुझे पता चला कि उन्होंने प्यार मोहब्बत में मेरे हेयर एंड मेकअप के पैसे दे दिए थे और मुझे लगा कि हाय नहीं, मैं वापस कर देती हूँ, तो उन्हें बिना बताए मैंने उन्हें उनके अकाउंट में वापस ट्रांसफर कर दिए थे। ये इकलौता ट्रांजैक्शन है सुशांत के अकाउंट्स और मेरे और मेरे परिवार के किसी भी अकाउंट से।
सीबीआई जांच को लेकर रिया का रवैया कभी हां तो कभी ना का रहा। उसने बिहार पुलिस की एफआईआर सीबीआई को ट्रांसफर करने पर सुप्रीम का दरवाजा खटखटाया, सुप्रीम कोर्ट का। तो क्या अब रिया सीबीआई का सामना करने के लिए तैयार है? रिया का जवाब सुनिए।
मैं जानना चाहती हूं उनसे कि ऐसा क्या हुआ आठ से चौदह के बीच में कि अगर उन्होंने सुसाइड कमिट किया या ये कुछ और था, मैं खुद जानना चाहती हूँ। इसीलिए सर मैंने सीबीआई इंक्वायरी मांगी थी ये पटना के एफआईआर से पहले।
आपने 16 जुलाई को एक ट्वीट किया है कि अमित शाह जी, मैं चाहती हूं कि सुशांत के मामले में इतने हफ्ते हो गए सीबीआई इंक्वायरी हो।
जी।
क्यों चाहती थी?
जी, क्योंकि I am unclear about the last week. I am unclear कि आठ से चौदह के बीच में ऐसा क्या हुआ और ये इट्स सो अनक्लियर. और मैं जानना चाहती हूँ, even I want justice for Sushant, but I I am very I am I am very confused. कोई बोलता है ये, कोई बोलता है वो, मजाक बना के रख दिया, which is why I want CBI inquiry.
क्योंकि आप एक समय कहती हैं आपको सीबीआई इंक्वायरी चाहिए, जब बिहार पुलिस उस मामले में आती है और फिर उस मामले एफआईआर जो दर्ज होती है फिर सीबीआई के पास रखती है, तो आप सुप्रीम कोर्ट जाती हैं और ज्यूरिसडिक्शन का सवाल उठाती है। लोगों को यह लगता है कि आप सीबीआई इंक्वायरी नहीं चाहती थी,
लोगों की गलतफहमी है।
आप चाहती थी, डे वन से आप तैयार थी उसके लिए, तो आपको भी विश्वास नहीं था मुंबई पुलिस पर एक तरह से।
जी, मेरे बिल्कुल मेरे पेटिशन में
फिर
नहीं, ऐसा नहीं था। मुझे जानना था कि उस आखिरी हफ्ते में क्या हुआ और अगर इंडिया की एपेक्स इंस्टीट्यूशन आके इसको इन्वेस्टिगेट कर ले तो ये सारी सच बाहर आ जाएंगे। क्योंकि लोगों, मुझे विश्वास है मुंबई पुलिस में, मुझे विश्वास है ईडी में, मुझे विश्वास है सीबीआई में, लेकिन लोग नहीं मानते और मैं कल्प्रिट बनती जा रही हूं। लोग मुझे बोलते जा रहे हैं। जब तक ये सारे के सारे मुझे आके सच नहीं बताएंगे या लोगों को आके सच नहीं बताएंगे तो लोग कैसे मानेंगे?
sushant singh rajput मामले में मुंबई पुलिस की भूमिका पर भी कई सवाल उठाए गए। ये भी कहा गया कि मुंबई पुलिस रिया को लेकर नरमी बरत रही है। रिया और बांद्रा के डीसीपी अभिषेक त्रिमुखे के बीच फोन कॉल्स को लेकर भी सवाल उठाए गए। सख्त सवालों वाले इस इंटरव्यू में रिया ने इनका भी जवाब दिया।
क्या आपको लगता है कि सुशांत के मामले में मुंबई पुलिस ने सही इन्वेस्टिगेशन नहीं की? क्योंकि आपने उनसे पहले बात की, उन्होंने कई डायरेक्टर्स को बुलाया, महेश भट्ट से बात की है, कई बड़े-बड़े लोग पुलिस स्टेशन में रोज दिखाई दिए, ओवर 50 पीपल। क्या आपको लगता है वो गलत दिशा में जा रही थी मुंबई पुलिस का इन्वेस्टिगेशन?
I don't think that मेरे लगने या ना लगने से मैं कोई सुप्रीम कोर्ट नहीं हूँ कि मैं बताऊँ किसका इन्वेस्टिगेशन कैसा है, but I think that they did a good job. I think that they were working hard. I think that they were very firm with me. I remember कि उनको मेरी बात, ऐसा नहीं था कि मैं पहली बार गई। आजकल मेरे पे ये भी एलिगेशन है कि Mumbai police was very friendly to me. No, they were not. I went through a very harsh interrogation again and again. In fact उनको काफी वक्त लगा, जब वो सारे डॉक्टर्स को मिले थे, जब उनसे बात हुई, तब शायद जाके उनको समझ में आया कि मैं जो बोल रही हूँ वो सही है।
क्योंकि मैं आपसे ये पूछ रहा हूं, बांद्रा के एक डीएसपी हैं, उन, उनकी बातचीत के कॉल डिटेल्स निकलते हैं, ये कहा जा रहा है कि आप उनसे संपर्क में थी, आपकी उनसे बातचीत हो रही थी। क्यों आप बांद्रा के डीसीपी से क्यों बात कर रही थी?
क्योंकि मैं एक विटनेस हूँ एक केस की जो वो इंटेरोगेट कर रहे हैं। मैं उस समय अक्यूज नहीं थी और मेरी मानसिक स्थिति इतनी कोई खास थी नहीं। मैं तीन चार बार जाके अपना स्टेटमेंट दे चुकी थी। उसके अलावा अगर मुझे कुछ बताना होता तो मैं उनको बता देती। और दूसरी बात, जिस कॉल्स की ये बात कर रहे हैं, ये मेरे डेथ थ्रेट्स और रेप थ्रेट्स के बाद शुरू हुए हैं। जब आपकी लाइफ को थ्रेट होता है तो आप किसे फोन करेंगे? अपने इलाके के सीनियर मोस्ट ऑफिशियल को जिसे आप जानते हो कि सर प्लीज मेरी हेल्प कीजिए, आई नीड प्रोटेक्शन, या सर मुझे ये एफआईआर फाइल करना है।
सुशांत सिंह राजपूत मामले में बॉलीवुड और नेपोटिज्म का एंगल भी सामने आया। मुंबई पुलिस ने इसकी जांच की। क्या इसकी वजह से सुशांत को काम नहीं मिल रहा था और वो परेशान थे? इस सवाल का जवाब रिया चक्रवर्ती से बेहतर कोई नहीं दे सकता था, क्योंकि पिछले 14 महीने से वही सुशांत के साथ रह रही थी।
क्या बॉलीवुड के गैंग के साथ आपका कनेक्शन है या नहीं?
जी नहीं, बॉलीवुड के किसी गैंग के साथ या किसी भी गैंग के साथ मेरा कोई कनेक्शन नहीं है। लेकिन हाँ, ऐसी कुछ कुछ चीजें हैं जो सुशांत को काफी परेशान करती थी, जो मैंने अपने स्टेटमेंट में और अपने बयान में मुंबई पुलिस को भी बताया है, ईडी को भी बताया है और आगे जाके मैं सीबीआई को भी बताऊंगी। एक मी टू एलिगेशन लगा था सुशांत पे 2018 एंड में by Sanjana Sanghvi, his co star. और संजना सांघवी ने ये एलिगेशन क्लैरिफाई नहीं किया था काफी समय तक, and Sushant had to go out there and release his private chats with her for people to believe him. और काफी समय तक लोग उस, उसका विश्वास नहीं कर रहे थे और काफी सालों तक जब वो कोई भी इंटरव्यू देता था या कहीं भी जाता था, ये me too me too me too used to haunt him. In fact उसने मुझे बताया था how bad and traumatic that time when this allegation was made was for him.
And that continued, uh, unfortunately, every interview that he gave, that Me Too thing kept coming up. That girl gave a clarification one and a half months later. This destroyed Sushant's mental sanity.
तो the reason I am asking you this is कहीं ना कहीं ये भी कहा जा रहा है कि सुशांत एक विक्टिम थे एक नेपोटिज्म का, कि बॉलीवुड में लोग अपने लोगों को आगे बढ़ाते हैं। जब पहली इन्वेस्टिगेशन हुई, करण जौहर का नाम निकलता है, यशराज फिल्म्स का निकलता है, और कहा जाता है कि सुशांत एक ऐसी स्थिति में थे कि वो कामयाबी पा रहे थे, लेकिन पूरी तरह से बॉलीवुड ने उनको एक्सेप्ट नहीं किया था। उनको फिल्म अवार्ड्स नहीं मिलते हैं, अच्छे पिक्चरें करते हैं, हिट पिक्चर, लेकिन कॉफी विद करण पर बुलाया नहीं जा रहा। क्या कहीं ये बात जो है सुशांत ने आपसे कभी वो खलती थी, उनको आपसे बताई कभी कि मैं एक तरह से शिकार बना हूं इस बॉलीवुड इंडस्ट्री का?
जी, वो आ, फिल्म अवार्ड्स में नॉमिनेट ना होना, सोन चिड़िया और छिछोरे जैसी सक्सेसफुल और अलग एक आर्टिस्टिकली अमेजिंग और एक super hit and amazing movie, बिल्कुल भी अवार्ड शोज में नॉमिनेट नहीं हुआ सुशांत। उसकी फिल्म चाहे हो, उनके टेक्नीशियंस हो, लेकिन सुशांत का नाम कहीं नहीं आया और वो काफी अपसेट था इस बात से।
वो था अपसेट
जी, और मैं भी काफी अपसेट थी इस बात से कि ऐसा क्यों है कि एक इतना अच्छा कलाकार, इतनी अच्छी पिक्चर का नाम नॉमिनेट ना हो। और ये मी टू एलिगेशन सुशांत को लगता था कि कोई ना कोई इसके पीछे है, क्योंकि ये बहुत ही अबसर्ड चीज है।
तो मी टू एलिगेशन एक ऐसा, एक ऐसी स्थिति जहां अच्छे पिक्चर बनते हैं लेकिन अवार्ड्स भी नहीं मिलते, नॉमिनेशन भी नहीं, क्या कहीं ना कहीं ये सुशांत के डिप्रेशन के लिए एक वजह हो सकती है? क्या उन्होंने ये आप में कन्फाइंड किया कि देखिए ये इसीलिए कुर्ग में जाना चाहता हूं, इस इंडस्ट्री से दूर हटना चाहता हूं, क्या ये सही है या नहीं?
जी, काफी बार उन्हें लगता था कि आ, मैं और एक पिक्चर कर भी लूंगा तो भी मुझे वो अवार्ड नहीं मिलेगा, और तो भी मेरे बारे में ऐसे बुरे बुरे आर्टिकल्स, काफी ब्लाइंड आर्टिकल्स भी उनके बारे में लिखे जाते थे, फेक और गंदे। उससे उनको काफी मेंटल स्ट्रेन होता था। He used to be very upset.
He felt he was being targeted?
Absolutely.
Why is it कि बॉलीवुड एक तरह से आपके सपोर्ट में नहीं आया? आप जैसे कह रही हैं बड़ी स्टार नहीं है, लेकिन आप, आपने पिक्चरें की हैं, क्यों नहीं कि आपके डायरेक्टर्स, आपके को स्टार्स एक के बाद एक आकर कहते हैं रिया के खिलाफ जो हो रहा है गलत हो रहा है, क्यों नहीं आ, आते आपके सपोर्ट में? Instead they are saying justice for Sushant, किसी ने जस्टिस फॉर रिया की बात नहीं की है।
मैं उनसे दरख्वास्त करती हूँ कि प्लीज मेरे सपोर्ट में आ जाओ, प्लीज सच का साथ दो और प्लीज अपनी अपनी आवाज जहां जहां आप उठा सकते हैं उठाइए। एक एक्टर होने का या एक पब्लिक फिगर होने का ये सबसे बड़ा एडवांटेज और रिस्पॉन्सिबिलिटी होता है कि आप काफी लोगों को तक रीच कर पाएंगे और आपकी बात काफी लोग सुनेंगे।
ये बॉलीवुड का जो सवाल है, क्योंकि कंगना रनौत ने भी उठाया ये नेपोटिज्म का की बात, उन्होंने ये भी कहा है कि various actors have used Sushant. I won't use the you know the gossip that she has put out also कि किसी के साथ अफेयर था, किसी ने आ, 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 सुशांत ने या उन्होंने फिर सुशांत को डंप कर दिया, ये कहा जाता है। क्या ये सब सही है? क्या वह सुशांत इतना बड़ा स्टार बनने के बाद भी वॉज अ टॉर्चर्ड सोल, कि उनके दिमाग में ये बात खलक रही थी? मैं फिर से पूछ रहा हूं कि यार ये इंडस्ट्री मेरे लिए नहीं है।
काफी बार वो बोलते थे कि मैं इंडस्ट्री अब नहीं कर रहा हूं, मैं जा रहा हूं, मैं पावना जा रहा हूं, ये कूर्ग जाना, मैं आऊंगा, एक फिल्म कर लूंगा, पर मैं चला जाऊंगा, मुझे बाहर रहना है। तो I definitely feel कि, अ, ऐसे फेक आर्टिकल्स, ये एक, ये एक, ये एक बहुत ही ऑपरेटेड और मैनिपुलेटिव, अ, मीटू जो सुशांत पे हुआ, जो उन्होंने खुद कहा है मीडिया में जाके कि it affected him, it ruined the reputation that he worked so hard to build. And you know one thing is being called names and the other thing is कि जब आप ऑपोजिट तरह के इंसान होते हैं और आप पे ऑपोजिट इल्जाम लगता है, जैसे मेरे साथ अभी हुआ है, अ, कि मैंने किसी से प्यार किया है और मुझे, अ, ये सारे एलिगेशंस लग चुके हैं, वो चीज से निकल पाना बहुत मुश्किल होता है। और आज मैं समझती हूँ, आज
सुशांत सिंह राजपूत की रहस्यमयी मौत के मामले में आदित्य ठाकरे का भी नाम सामने आया। आदित्य ठाकरे अपनी सफाई पहले ही दे चुके हैं, लेकिन रिया चक्रवर्ती का इस पर क्या कहना है? क्या वो आदित्य ठाकरे को जानती हैं और कैसे इस केस में आदित्य का नाम आया? रिया ने इस पर एक नया खुलासा किया।
ये कहा जाता है कि कहीं ना कहीं आदित्य ठाकरे का कनेक्शन आपके साथ है, वो एक तरह से आपको प्रोटेक्ट कर रहे हैं। एक पॉलिटिकल प्रेशर लाया गया मुंबई पुलिस पर। आप आदित्य ठाकरे से मिली हैं या नहीं?
मैं आज तक अपनी जिंदगी में उनसे ना मिली हूँ, ना उनसे मेरी कभी बात हुई है, ना फोन पे, ना मेरे पास उनका नंबर है, और कोई मुझे प्रोटेक्ट नहीं कर रहा है। मैं तो बोल रही हूँ सरेआम कि प्लीज मुझे कोई प्रोटेक्ट करो, मेरी जिंदगी तहस नहस हो रही है, मेरी फैमिली खराब हो रही है, डिस्ट्रॉय हो रही है, मुझे कोई तो प्रोटेक्ट करो। मेरे पे ये एलिगेशंस जो लग रहे हैं, ना मैं, अ, आदित्य ठाकरे जी को बिल्कुल भी जानती हूँ और ना उनका कोई लेना देना है मेरे साथ।
क्योंकि ये कर रहे हैं कि कहीं ना कहीं आदित्य ठाकरे सूरज पंचोली का कनेक्शन कहीं दिशा सालियान के मर्डर से, या ये कहा जा रहा है कि सुसाइड जो हुआ उसे मर्डर कहा जा रहा है, उनका कनेक्शन वहां है और वो भी सुशांत के केस के साथ जुड़ा हुआ है, क्योंकि सुशांत को जानकारी मिलती है दिशा सालियान के, आ, के सुसाइड के बारे में, जो कुछ लोग कह रहे हैं मर्डर था सुसाइड नहीं, या शायद उनका, और उसके बाद ये कहा जा रहा है ये सब सुशांत को चुप करने के लिए ये साजिश रची गई। आदित्य ठाकरे का नाम लिया गया नारायण राणे ने लिया है, जो महाराष्ट्र के नेता है, मैं नहीं ले रहा, उन्होंने लिया है। आप इन नेताओं को जानती है? आपके क्या पॉलिटिकल कनेक्शंस हैं रिया?
मेरे कोई पॉलिटिकल कनेक्शंस नहीं है, मैं किसी पॉलिटिशियन को नहीं जानती हूँ।
किसी को नहीं जानती? नो।
मेरे आ, मेरे कोई पॉलिटिकल कनेक्शंस नहीं है। मैंने किसी से ना कभी बात की है ना मिली हूँ, सिर्फ टीवी पे ही देखा है और जो देखा है उतना ही पता है मुझे।